आप पैसे के पीछे भाग रहे हैं, कभी दिमाग लगाकर आपने ये सोचा है कि पैसा किसके पीछे भागता है? तो आज मैं आपको बताता हूँ, आप पैसे के पीछे मत भाग भागिए, एक काबिल इंसान बन जाइए, पैसा आपके पीछे भागेगा, पैसा आपको ढूंढ निकालेगा। जैसे एक काबिल इंसान को लोग ढूंढ निकालते हैं, वैसे ही पैसा भी आपको ढूंढ निकालेगा और आपके तिजोरी में जाकर सज जाएगा। आपको पैसे के पीछे नहीं भागना है, बल्कि काबिल बनना है। तो पैसा काबिल और समझदार लोग कमाते हैं। इस सप्ताह में हम बात करने वाले हैं आपकी राशि की, कि आपकी राशि को क्या मिल सकता है, क्या नहीं मिल सकता है, क्या उपाय करेंगे जिससे हम सावन के महीने में अपने भविष्य को सुधार सके। ये साप्ताहिक राशिफल है, पूरे एक सप्ताह की हम बात करने वाले हैं, 9 तारीख से लेकर 15 तारीख के बीच में। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। तो आइए शुभारंभ करते हैं आपकी राशि से। और अगर आपको मेरी बात अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपकी राशि की। सप्ताह के आरंभ में आपकी ऊर्जा का व्यय ऋण, रोग, कानूनी विवादों से संबंधित मुद्दों को निपटाने में होगा। इसके कारण आप अत्यधिक थकावग्रस्त हो सकते हैं। स्वास्थ्य, प्रसन्नता और आपके जीवन साथी की मानसिक स्थिति के लिए समय बहुत ही कठिन है। साझेदारी वाले उप-, उपक्रमों के लिए समय अच्छा नहीं है। सप्ताह का मध्य भाग जीवन साथी के साथ बेहद बेहतर सामंजस्य में बीतेगा और आप आपको अपने साझेदारों के साथ अच्छी तरीके से चीज़ों को समझना पड़ेगा, वरना लड़ाई झगड़ा हो सकता है। वैवाहिक जीवन में आनंद बेहद रोमांचक रहेगा। सप्ताह के शेष भाग में आपके स्वास्थ्य और मन की स्थिति के लिए समय अशुभ है, लेकिन कार्यों के लेकिन कार्यों के हालात में सुधार होने की संभावना है। आपको आक्रामक होने की सलाह नहीं दी जाती। गुस्सा मत करिएगा, आक्रामक मत होइएगा, लड़ाई झगड़ा मत करिएगा। कार्यों में आत्मविश्वास को बनाए रखिएगा। अपने जीवन साथी की सेहत को लेकर चिंतित हो सकते हैं। 9 जुलाई को अच्छे समाचार प्राप्त होंगे। कानूनी मुद्दे, लड़ाई झगड़ों में आप जीत हासिल करेंगे। आप सभी मानवीय संबंधों को सुंदरता के साथ मधुर बनाएंगे। 10 को आप शारीरिक रूप से फिट रहेंगे, लोगों के साथ मेलजोल बढ़ाएंगे। हिसाब किताब का समय बढ़िया रहेगा, हर चीज कैलकुलेटिव रहेगी। प्यार रोमांस के प्रति आकर्षित होंगे। घर में जरूरतों का सामान खरीदेंगे। 11-12 तारीख को चंद्रमा का परिभ्रमण 8वें स्थान पर होगा, जो कष्ट देगा। जो चीज करना चाहते हैं वो नहीं कर पाएंगे, जो चीज आपको पसंद नहीं है वही आपको करनी पड़ेगी। आप में थोड़ी सी आप में सब्र की कमी रह जाएगी। आप समय का व्यर्थ, समय को व्यर्थ में गंवाएंगे और झगड़े या झंझटों में मत पड़िएगा, वरना परेशानी मोल ले लेंगे। 13, 14, 15 तारीख को समय अच्छा आ जाएगा। नियमित रूप से आपकी आय शुरू होगी। घर परिवार, मनोरंजन, आपसी बातचीत, रिश्तेदारों और बच्चों के साथ आप व्यस्त रहेंगे। पुरानी जायदाद या पुश्तैनी जायदाद में आपको लाभ मिल सकता है। पैतृक संपत्ति में लाभ मिल सकता है। किसी काम के प्रति अड़ियल रवैया मत अपनाइएगा और धैर्यपूर्वक अपने व्यवहार से काम करिएगा तो बेहतर परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। और जीवन साथी की सेहत को लेकर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इग्नोर मत करिएगा उनकी किसी भी बात को।
9 जुलाई की बात करेंगे, आज का दिन जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम है। आपको निश्चित रूप से एक दूसरे का साथ और सहयोग मिलेगा। आप थोड़ा रोमांटिक मूड में होंगे। पढ़ाई लिखाई के लिए दिन अनुकूल है। व्यापारियों को नया साझेदार मिलेगा, उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। समय जमा पूंजी बढ़ाने के लिए अच्छा है, परंतु सट्टे शेयर मार्केट के लिए समय शुभ नहीं है। आपका स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। खाने पीने के मामले में सावधानी रखें। रोजाना नियमित व्यायाम करते रहें। किसी महिला को ना सताएं, महिलाओं से अच्छे रिश्ते रखें। 10 जुलाई की बात करेंगे, अविवाहित लोगों को विवाह के प्रस्ताव प्राप्त होंगे। प्रेमी प्रेमिका को मिलने का अवसर प्राप्त होगा। व्यापारियों को किसी नए साझेदार या व्यापारिक प्रस्ताव की प्राप्ति होगी। कोर्ट कचहरी के मामले में शुभ परिणाम मिलेंगे। जीवन साथी के साथ संबंध अच्छा रहेगा। ससुराल पक्ष की तरफ से आर्थिक सहायता हो सकती है। आपके बच्चे साहसी होंगे। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा है। आपके प्रयास सफल होंगे। स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें। 11 जुलाई की बात करें तो वाहन चलाते समय, सड़क पर चलते समय, हर कार्य को करते समय सतर्क रहें। आज का दिन निवेश करने के लिए शुभ नहीं है। जीवन साथी से तालमेल बनाए रखें। कुछ अनावश्यक तनाव रह सकता है। अनावश्यक वाद विवाद से बचे। किसी अशुभ समाचार के मिलने से निराशा हो सकती है। प्रेम संबंध में दिन सामान्य रहेगा। 12 जुलाई की बात करें, थोड़ा सा उदास महसूस कर सकते हैं। काम में रुकावटें आएंगी। गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी रखें। सट्टेबाजी में धन का निवेश किया जा सकता है। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद परेशान कर सकते हैं। घर में कलह कलेश हो सकता है। आज का दिन प्रेम संबंध में भी अशुभ रहेगा। कमर के निचले हिस्से में दर्द हो सकता है। चोट चपेट लग सकती है। मोच आ सकती है। अनावश्यक समस्याओं से दूर रहिएगा। दूसरों की लड़ाई झगड़ों में पड़कर अपना वक्त बर्बाद मत करिएगा। 13 जुलाई की बात करें तो आज के दिन, के दिन सफलता प्राप्ति का दिन है। आपकी संतान उन्नतिशील होगी। विद्यार्थी पूरी एकाग्रता और आत्मविश्वास से अध्ययन कार्य में लगे रहेंगे। जीवन साथी के साथ आपके संबंध बहुत अच्छे रहेंगे। प्रेमी प्रेमिका को प्यार बढ़ाने का, मिलने जुलने का मौका मिलेगा। यह समय सट्टेबाजी शेयर मार्केट में निवेश के लिए श्रेष्ठ है। कुल मिलाकर सभी क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और आप प्रसन्न चित्त रहेंगे। 14 जुलाई की बात करें तो यह दिन आपके लिए शुभ है। आप अपनी उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे। भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा। जीवन साथी से संबंध बिगड़ सकते हैं, सावधान रहें, वरना भविष्य में कड़वाहट वरना भविष्य में कड़वाहट देखने को मिलेगी। अगर जीवन साथी से लड़ाई है तो उसको आज ही निपटाने की कोशिश करें, कल तक ना खींचे, वरना आज और कल दोनों खराब हो जाएगा। संतान की ओर से शुभ समाचार मिलेंगे। प्रेमी प्रेम का आपस में रूठ सकते हैं। मनाने की कोशिश करिए, बात को टालने की कोशिश मत करिए। रिश्तों में एक दूसरे को इग्नोर मत करिए। जो रिश्ते दिल से जुड़े हैं उनको दिल से जोड़ कर रखिए, उनको दिल से दूर मत करिए। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन कुछ मानसिक परेशानियां रहेंगी। 15 जुलाई आप अपने अधिकारियों से सम्मान और सहयोग प्राप्त होगा। व्यापारी वर्ग के लिए अच्छा समय है। व्यवसाय में विस्तार होगा। विद्यार्थी अपने अध्ययन कार्य में अधिक बेहतर नहीं कर पाएंगे। जीवन साथी आपसे प्रसन्नचित्त और संतुष्ट रहेगा। आप अपने बच्चों के व्यवहार से प्रसन्न नहीं रहेंगे। बच्चों की सेहत का भी ध्यान रखिए। आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे। धन दौलत आती रहेगी। काम धंधा अच्छा चलेगा। आपके लिए 69% समय शुभ है। एक नंबर लकी रहेगा। और जानते हैं कुछ और विशेष उपाय जो आपकी जिंदगी को बदल सकते हैं। राशि फल आपने सुन लिया पूरा सात दिन का, हर तरीके से आपको समझ में आ गया कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। अब ये राशिफल कुछ लोगों के लिए बहुत सटीक होगा, कुछ लोगों के लिए सटीक नहीं होगा, क्योंकि ये एक सामान्य गणना है, ये आपकी कुंडली को देखकर गणना नहीं की गई है। जिसके सितारे अच्छे होंगे उसके लिए दुख वाले दिन भी सुख के होंगे, और जिनके सितारे खराब होंगे उनके अच्छे दिन भी दुख में बदल जाएंगे। तो सबसे पहले तो आप उपाय करिए। उपाय क्या करना है? शंकर जी की उपासना करनी है, माँ पार्वती की उपासना करनी है, गणेश भगवान की उपासना करनी है, कार्तिकेय की उपासना करनी है, माँ लक्ष्मी की उपासना करनी है, शिव परिवार की उपासना करनी है। भगवान पे एक लोटा जल चढ़ाते रहिए। सावन के महीने में भोलेनाथ प्रसन्न रहेंगे और हनुमान चालीसा सुबह शाम पढ़ते रहिए, कोई कष्ट नहीं आएगा। बाकी जो मंत्र पढ़ना है, किस गुरु को का मंत्र पढ़ना है, किस ग्रह का मंत्र पढ़ना है, वो सब ऐसे नहीं किया जाता है अपनी मन मर्जी से। उसके लिए आपको अपनी जन्म कुंडली की जांच करानी होगी और हर कमजोर ग्रह को मजबूत बनाने के लिए हम आपको उपाय बताएंगे। फिर उसके अनुसार आप अपनी पूजा पाठ करें, दान पुण्य करें, उसके अनुसार सब कुछ करें। अपनी मर्जी से ना आप पूजा पाठ कर सकते हैं, अपनी मर्जी से ना आप दान पुण्य कर सकते हैं। जैसे आप समझ लें इस बात को, क्योंकि भगवान ने ज्योतिष को बनाया, ज्योतिष में ग्रहों की व्यवस्था को बनाया, तो वही व्यवस्था तय करेगी कि कब आपको दान करना है, कब आपको सेवा करनी है, कब आपको और दान किसको करना है, किस वक्त पर करना है, ये अपनी मन मर्जी से नहीं चलता है। आप में से जितने भी लोग परेशान हैं, उन्होंने आज तक सिर्फ एक ही काम किया है कि अपनी मन मर्जी से सब कुछ काम किया है। अगर आप एस्ट्रोलॉजी की मदद लेंगे, किसी एस्ट्रोलॉजर की सलाह से काम करेंगे तो कभी तकलीफ में नहीं जाएंगे। आपकी मन मर्जी कहीं पर नहीं चलती है, बस अपने ऊपर चलती है। आप ऑफिस में अपनी मन मर्जी नहीं कर सकते, आप स्कूल में अपनी मन मर्जी नहीं कर सकते, आप मंदिर में मन मर्जी नहीं कर सकते, आप किसी सभा में मन मर्जी नहीं कर सकते, आप घर में मन मर्जी नहीं कर सकते, आप किसी इंसान के साथ मन मर्जी नहीं कर सकते। अगर आपने स्कूल में बदतमीजी की तो टीचर बाहर निकाल देगा, ऑफिस में की तो नौकरी चली जाएगी, व्यापार में की तो ग्राहक नहीं आएंगे, और रिश्तों में की तो तलाक हो जाएगा और या सेपरेशन हो जाएगा। तो सिर्फ भगवान के काम में आप मन मर्जी क्यों करते हैं, उसके लिए भी आपको एस्ट्रोलॉजर की सलाह लेनी होगी और अपनी जन्म कुंडली की जांच करवानी होगी। इस बात को जितनी जल्दी समझेंगे उतनी जल्दी आपका भाग्योदय हो जाएगा। दिए गए नंबरों पर संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली की जांच करवा सकते हैं और ये जानें कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है और कब करना है। उसके बाद ही कोई कदम उठाएं तो बेहतर रहेगा। हरिओम, नमस्कार। हम आपके लिए लेकर आए हैं एक अद्भुत और बहुत ही शानदार ईरानी फिरोज़ा। ये ईरानी फिरोज़ा आप इस सावन के महीने में पहनिए और अपनी किस्मत को चमका लीजिए भोलेनाथ की कृपा से।
जो भी लोग ये ईरानी फिरोजा पहनेंगे उनका भाग्य जाग जाएगा, इस बात की गारंटी है। ये चांदी में मढ़ा हुआ आपको दिया जाएगा अंगूठी या लॉकेट के रूप में। आप लोग इसको प्राप्त करने के लिए एफ वन लिख सकते हैं और इसके साथ में आपको सावन के महीने में दिया जाएगा भगवान शिव का प्रिय पांच मुखी रुद्राक्ष बिल्कुल फ्री। तो ऑर्डर करने के लिए एफ वन लिखिए।